नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं How to Learn Astrology YouTube Channel नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube Channel में दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बहुती चवर्दस उपाय के बारें बताएंगे रात को सोने से पहले एक लोटा जल और हल्दी चुपके से फेंग दें हाँ जी हाँ दोस्तो दोस्तो कहा जाता है कि जोती सास्तर में बताएंगे उपायों को करने से व्यक्ति अपनी हर मनो कावना को पूर्ण कर सकता है कहते हैं रात के समय कुछ खास उपाय अवश्य करने चाहिए कहते हैं कि अपने जीवन की तमाम मुश्किलों से और गरीबी से बचने के लिए रात्री के समय कुछ खास उपाय अवश्य करने चाहिए यदि मौका कोई खास दिन का हो तो आपको अवश्य ही करना चाहिए जैसे एकादसी, पूर्णिमा, अमावश्या, ग्रहन आदी काल हो या पिर कोई त्योहार हो तो आपको अवश्य ही रात्री के समय कुछ खास उपाय करने चाहिए जिस प्रकार से रात्री के समय दिपावली के दिन पर उपाई किये जाते हैं ताकि माता लक्ष्मी को अपने घर की और आगशित किया जा सके उसी प्रकार से कहते हैं कि माता लक्ष्मी रात्री के समय ब्रह्मन पर निकलती हैं दोस्तों राहू और केतू बेहदी क्रूर ग्रह हैं लेकिन काफी कम ही लोग जानते हैं कि जब भी किसी की कुंडली में राहू वे केतू बलवान होते हैं तो लोटरी वे सटा लगने के प्रबल योग बनते हैं यानि कि अचानक से धन मिलना गड़ा हुआ धन मिलना या पर ध दन आने के मार खुल जाना, ये सबी राहू और केतु जब आपकी कुंडली में प्रवल होते हैं, तब आपको ऐसे योग बनने लगते हैं, जब भी किसी ब्यक्ति का राहू और केतु बलवान होता है, तो ऐसा ब्यक्ति अपने आप में माया भी सक्तियां समेटे हुए होता है दोस्तो राहू और केतु जितने ज़्यादा कुरूर होते हैं उतने ही ज़्यादा रहस्च में भी होते हैं और ऐसे ही लोगों पर अचानक से माता लक्ष्मी महरवान हो जाती है और धन की प्राप्ती होती है तो दोस्तों आज की जो वीडियो है जिसमें हम आपको उपाय बताएंगे इसे करने से राहो और केतु तो बलवान होते ही हैं साती माता लक्षमी प्रसन होकर धन आगमन के सभी मार खोल देती हैं इसीरे खास दिन यत्योहार पर आपको चात्री के समय कुछ खास उपाय अवश्य करने चाहिए ताकि माता लक्षमी आपके घर की और आपकी तिजोरी की और आकर्शित हो सके और आपके घर में उनका इस्थाई वास हो सके तो आप सभी लोग जो कोई भी अपने घर में धन को संचित करना चाते हैं धन की प्राप्टी करना चाते हैं या फिर माता लक्षमी को अपने घर बुलाना चाते हैं माता लक्षमी सशने है प्रेम है माता लक्षमी की आशिरवाद आप प्राप्त करना चाते हैं तो एक बा अवश्य कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जैमा लक्ष्मी दोस्तो हम इतनी मेहनत के साथ आपके लिए वीडियो बनाते हैं आपको अलग अलग तरीके से बताते हैं कि आप कौन से उपाय करके शीदर धन की प्राप्ति कर सकते हैं तो बस बतले में आप हमें एक बार माता लक्ष्मी का नाम अवश्य लिख कर दे दीजिए बस आप इतना तो अवश्य ही कर सकते हैं अवें आपसे और कुछ नहीं चाहिए केवल आप मा लक्ष्मी का नाम लिखें और यदि आपके मन में सरदा है तो आप वीडियो को अवश्य शेयर करें और वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक करें ऐसे ही उपाए और भी जानना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर ले ताकि हम जब भी कोई नई वीड डालें तो आपको सबसे पहले पता चल सके क्योंकि हम इस चैनल पर आपके लिए लेकर आते रहते हैं ऐसे ही जवर्दस वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुक्मई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुक्मई जीवन तो अब मैं बात करूँगा आज की इस वीडियो के बारे में रात को सोने से पहले बस एक लोटा जल और हल्दी चुपके से फेक दे हां फिर देखें समतकार किस प्रकार से आपकी पूरी जिन्दगी बजल जाती है दोस्तों आज की वीडियो में हम केबल आपको छोटे छोटे उपाई नहीं कि ये भी बताएंगे कि माता लिए